हाय फ्रेंड्स, मैं हूं मानव, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। तो हुआ कुछ इस तरीके से है कि इन भाई साहब ने इन भाई साहब से मिलके इन बहन जी को उठा लिया है। तो किसकी लाइफ कौन सी किसकी तरीके से झंड होने वाली है ये आपको पता चलेगा। मोहतरमा सपोजिटली बहुत ही एक अमीर ख़ानदान से बिलोंग करती है, तो इन भाई साहब को और इन भाई साहब को ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे पैसे निकाल लेंगे। अब इसके बीच में क्या कुछ होगा यही थ्रिलर है, और इसके बारे में अगर कुछ भी बताएं तो फिर आपका मज़ा जो है थोड़ा सा किरकिरा हो जाएगा। तो पहली चीज़ तो ये है कि एक वुमन डायरेक्टर ने बनाया प्रीति जी ने, और कहीं ना कहीं आप ये बोल सकते हैं कि वुमन का लेंस इसके अंदर बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, क्योंकि raima sen का जो कैरेक्टर है यहाँ के अंदर उसको अगवा कर लिया गया है और एक सिक्लूडेड से प्लेस के अंदर है। दो मैन हैं, एक थोड़ा सा ब्रूटल टाइप का है, vinay pathak superb actor again, and Deepak का भी यहाँ पर बहुत ही अच्छे तरीके का रोल है। और यहाँ पर वो कहीं ना कहीं एक मजबूरी के अंदर फंस गई है। अब ये निकलेगी कैसे और आ, क्या ये जो दोनों कैरेक्टर्स हैं राइमा के जो पर्सनैलिटी टाइप है उसको एक्सप्लोर कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, इन अ सेंस कि आ, ये इतनी सीधी है कि आ, बस इसको एक्सप्लॉइट करके इसके फादर को धमकियाँ वमकियाँ दे के पैसे निकला पाएंगे, या फिर ये कुछ ट्रिक्स अपनी स्लीव के अंदर रखती है निकलने के लिए। यही सारी मूवी है। देखो, मूवी को सबसे अच्छे तरीके से डायरेक्ट किया गया है, क्योंकि ये सिर्फ एक घंटा पैंतालीस मिनट की मूवी है, तो आपको कोई गाने वाने और ये सब चीज़ें देखने को नहीं मिलती हैं। फटाफट इसका रन टाइम चलता है। जो ट्विस्ट हैं वो बहुत ही ज़्यादा अनप्रडिक्टेबल हैं। जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा ओ टी टी कंटेंट देखा हुआ है तो वो अगर इसका ट्रेलर को दो या तीन बार देख लेंगे ढंग से, और उसमें स्पेसिफिकली एक सिर्फ एक सेकेंड का शॉट आता है, आ, वो सिर्फ एक ही सेकंड का रखा गया है, अगर वो किसी ने देख लिया है तो फिर आपका ये मूवी का जो मज़ा है वो थोड़ा सा किरकिरा हो सकता है। तो I would suggest कि आप ट्रेलर देख के ना जाओ। और एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की यहाँ पर बात कर लें तो vinay pathak का एब्सोल्युटली ब्रिलियंट रोल है, और ये भाई साहब ने बता दिया कि अगर ये कॉमेडी बहुत अच्छी कर सकते हैं तो फिर ये डरा भी सकते हैं, क्योंकि he is one of the brutal guys here, he is the lead kidnapper so to say, and this guy has lot of emotions to the project, because इसके साथ बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं while the kidnapping is happening, और ये इनका जो साथी है ये क्या कुछ चीज़ों से गुजरता है, है तो गुंडा, लेकिन इसके साथ क्या कुछ होता है। और यहाँ पर कहीं ना कहीं एक पूरी कहानी माइंड गेम के ऊपर चली जाती है जो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। तो एक घंटा पैंतालीस मिनट का मतलब है कि आपको बोर करने का बिल्कुल टाइम नहीं देती है, चीज़ें चलती रहती हैं। raima sen की बहुत ही रिस्ट्रेंट और अचानक से बहुत पावरफुल तरीके की एक्टिंग है, दो एक्सट्रीम है इसके अंदर, और कहीं ना कहीं आप कंफ्यूजन के अंदर आते चले जाते हो कौन क्या प्ले कर रहा है। अगर ये ओ टी टी के ऊपर आती तो आज इसके ऊपर सब लोग बल्ले बल्ले करने लग जाते कि यार ये क्या देख लिया हमने और ये नेक्स्ट बिग थिंग है। लेकिन यहाँ पर क्योंकि ये थिएटर के अंदर रिलीज़ हुई है, ज़्यादा प्रमोट नहीं हुई है, आप में से बहुत से लोगों को पता भी नहीं होगा aliya basu gayab hai कौन सी चीज़ है, have you seen it और नॉट. वो लिटरली पूछ रहे होंगे इसी तरीके, have you seen हर की जगह have you seen it और not, because पैसे देके ये दे, आ, देखना बड़ी स्टार कास्ट या फिर आ, कुछ इस तरीके का चीज़ें जहाँ पर लार्जर देन लाइफ नहीं हो रहा, तो फिर मेरे ख्याल से आजकल पब्लिक जाना थोड़ा सा कम हो गई है थिएटर्स के अंदर। अगर बहुत बड़ी पिक्चर है तभी जाती है। तो जब अगर आप यहाँ चले जाओगे तो राइट फ्रॉम द म्यूज़िक जो बैकग्राउंड में आपको एक सस्पेंसफुलनेस का, थ्रिलिंग मोमेंट का, रेस अगेंस्ट टाइम का एक फील देता रहता है, जो सिक्लूडेड प्लेस रखा गया और जो इसके साथ होता है, ब्रूटलनेस भी होती है, ब्लड शेड से भी ये लोग घबराए नहीं है, वो आपको काफ़ी ज़्यादा रियलिज्म के अंदर लगेगा और आपको लगेगा ऐसा किसी के साथ हो सकता है। लेकिन mind game will blow your mind. तो my recommendation is go and watch it because जिस तरीके से कैरेक्टर डेवलपमेंट हुई है और vinay pathak aggression, confusion, mind game खेलना, शिकार होना, ये सब चीज़ें, मोहतरमा के पास तो चांस ही नहीं है, इसको अपनी सर्वाइवल टैक्टिक्स लेके आनी पड़ेंगी, क्या करेगी ये, ये सब चीज़ें होंगी, कौन जीतेगा इवेंचुअली, क्या इनको पैसे मिल जाएंगे, मोहतरमा का थैंक यू वेरी मच हो जाएगा, या फिर मोहतरमा कुछ कर भी पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। एक ट्विस्टेड टेल है। और ये जो सहपाठी है, यानी कि ये जो इनका कहते हैं ना हेल्पर टाइप का आदमी, वो किस दौरान से गुजरेगा, क्या ये मेंटली इतना स्ट्रांग है कि किडनैपिंग को बिल्कुल अंजाम तक दे देगा जब तक पैसे पूसे नहीं आ जाते। ये सारी चीज़ें जो हैं वो मेरे ख्याल से बहुत अच्छे तरीके से डील करी हैं। One of the better movies that I watched, please go and watch it in your theatres near you. और मुझे ऐसा लगता है कि आप जब ये देखोगे तो कहीं ना कहीं बोलोगे यार ये अच्छी रिकमेंडेशन आपने दी है। और मेरे ख्याल से इसकी टिकट भी ज़्यादा महंगी नहीं है, मेरे को ये दो सौ पंद्रह रुपये के आसपास की कोई टिकट मिली है ये, तो मेरे ख्याल से that is an affordable price. बाकी देखो और फिर वापस आकर ज़रूर बताना कि वो किस तरीके की लगी। और ये स्टार्टिंग के स्क्रीन के अंदर इसका कोई O T T, O T T का प्लेटफॉर्म भी नहीं आया, तो अभी तक ये बिकी नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि इमीडिएटली ओ टी टी के ऊपर आ जाएगी ये, तो अभी चांस है, अभी देख लो। ये जो थ्रिलिंग चीज़ें होती हैं ये सबके साथ देख के मज़ा आता है कि क्या हो रहा है, कैसे होगा, आगे क्या होगा, तो इंपॉर्टेंट चीज़ है। और आगे कोई स्पॉइलर मत देना एक दूसरे को। Bye bye.